हेलो एवरीवन, कैसे हो सभी लोग? बहुत बढ़िया, बहुत शानदार गुड मॉर्निंग सभी लोगों को। सो जल्दी से फटाफट से आ जाइए बच्चों इस ब्यूटीफुल से प्यारी सी क्लास के अंदर, इसमें आज हम पढ़ने वाले हैं biot savart law के एप्लीकेशंस। तो फटाफट से आ जाइए बच्चों जल्दी से, come on. Hello everyone, one second, hello, एक सेकंड बच्चों। यस, किस किस को मेरी आवाज एकदम बढ़िया से आ रही है, किस किस को मैं बढ़िया से दिखाई और सुनाई दे रहा हूं, जल्दी से फटाफट बताइए किस किस को मैं बढ़िया से दिखाई और सुनाई दे रहा हूं बच्चों। कम ऑन, जल्दी से फटाफट से। और आज हम लोग बहुत सारी बातें करने वाले हैं, बहुत सारी मस्त मस्त बच्चों क्वेश्चंस करने वाले हैं biot savart law के ऊपर। तो फटाफट से आ जाइए, कम ऑन जल्दी से। किस किस को मेरी आवाज एकदम बढ़िया से आ रही है? Come on, hello everyone, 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 या everyone, only focus. Good morning, good morning, good morning everyone, good morning. चलिए भैया फटाफट स्टार्ट करते हैं हमारा कार्यक्रम आज का। तो मेरा नाम है Deependra Singh Naruka और आप यहाँ पे देख सकते हो आपके मास्टर जी ने कोटा में काफी लंबे टाइम तक पढ़ाया है, ठीक है, बहुत अच्छी अच्छी रैंक भी निकाली है कोटा के अंदर। गेटिंग my point बच्चों? Hello hello hello, all clear है? ऑल क्लियर है, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, बहुत ही जोरदार। सो भैया मेरा नाम है Deependra Singh Naruka, I am from Kota, I am your Naruka sir. I am, इतना इंट्रोडक्शन है, बस छोटा सा इंट्रोडक्शन है। बाकी हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का बेहतरीन सा कार्यक्रम। इस बेहतरीन से कार्यक्रम में बच्चों हम लोग बेहतरीन बेहतरीन सी बातें करने वाले हैं। तो चलिए भाई, हमारा जो ये कार्यक्रम है ना, इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो ये है कि आज के इस लेक्चर के बाद हम लोगों को magnestism के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चंस बनते हैं एक्चुअली, वो पार्ट हम लोगों का बहुत अच्छा हो जाएगा। ओके, अच्छा, good morning, good morning, good morning everyone, good morning, good morning Jeevan, good morning Payal, good morning Neha, good morning Amit, doctor Sumit. चलिए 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 प्रधान जी गुड मॉर्निंग। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, good morning, good morning, good morning. हाँ जी, सो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा कार्यक्रम आज का। तो हमारा जो कार्यक्रम है, देखिए यार, सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट चीज होती है magnestism के अंदर, जो मेरे को लगता है सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है बच्चों, वो ये है कि आपको biot savart law बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए। और biot savart law में भी आपको ये क्लियर होना चाहिए कि हम लोग आर क्रॉस, मतलब डीएल क्रॉस आर कैसे करते हैं या ए क्रॉस बी की डायरेक्शन कैसे निकालते हैं। तो मैंने पिछले कुछ लेक्चर्स में आपको कंटिन्यूसली ए क्रॉस बी की डायरेक्शन निकालने पर जोर दिया था। क्या आप लोगों को याद है ये चीज? मैंने बहुत ज्यादा जोर दिया था ए क्रॉस बी की डायरेक्शन निकालने पर, ठीक है ना भाई, सही है कि नहीं है? Good morning, good morning Ishita, good morning Payal, good morning Tadar, Anil, Golu, Golu, MD Hasan. चलिए, तो आपको क्या निकालना है, आपको ए क्रॉस बी की डायरेक्शन निकालनी है। तो चलिए भैया फटाफट से आगे बढ़ते हैं। और ये मेरे पास में क्या है, मेरे पास में ए है, ये मेरा बी है। तो फटाफट से एक बार प्रैक्टिस कर लेते हैं जल्दी से बच्चों, प्रैक्टिस हर दिन करनी चाहिए। ओके, ए क्रॉस बी की डायरेक्शन निकालने की प्रैक्टिस डेली बेसिस पे कीजिए, आपका magnestism बहुत अच्छा हो जाएगा। कई बार क्या होता है ना कि हम लोग सोचते हैं कि यार हम लोगों को क्या लगता है कि लेट सपोज कि भाई किसी आदमी का बुखार आ गई और उसका बुखार आने से उसका जो बदन है या उस, उसकी जो बॉडी है वो उसका टेम्परेचर हाई हो गया, तो हमको लगता है कि इस आदमी को एक काम करो नहला दो ठंडे पानी से तो ठंडा हो जाएगा, ओके वापिस से। लेकिन एक्चुअली क्या है ना कि हम लोग कोज पे नहीं पहुंच पाते, हम लोग डायरेक्टली रिजल्ट को हिट कर रहे होते हैं। तो सेम चीज आपके साथ यहां भी हो रही है। अगर आप magnestism को सीखना चाहते हो तो आप क्या कर रहे हो कि सर magnestism के क्वेश्चन नहीं होते, magnestism के क्वेश्चन नहीं होते सर, इवन ईएमआई के क्वेश्चन नहीं होते सर, एसी के क्वेश्चन नहीं होते सर, रोटेशन में सर हमारे टॉर्क के क्वेश्चन नहीं होते सर, हम लोगों को एंगुलर मोमेंटम के क्वेश्चन नहीं होते। क्यों नहीं होते? बात यहाँ पे angular momentum, it's not about angular momentum torque और it's not about the magnetism EMI AC, it's about you don't know how to find the direction of A cross B. Actually जो कोज है ना बच्चों, वो हमको पता होना चाहिए। अगर हमको कोज नहीं पता ना तो हम बीमारी को ढंग से पकड़ नहीं पाएंगे, तो हम इलाज किसका करेंगे? ओके, तो ए क्रॉस बी की जो डायरेक्शन निकालने का जो कार्यक्रम है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए ये मेरा ए है, ये मेरा बी है, तो डेली बेसिस पे प्रैक्टिस कीजिए। ये ए है, ये बी है, तो ए की तरफ उंगलियां लेके जाइए, कुछ ऐसे लेके जाइए, देखो राइट हैंड का इस्तेमाल करना है, ए की तरफ लेके जानी है, कुछ ऐसे लेके जानी है कि बी की तरफ घुमाऊं तो उंगलियां ना टूटे, ऐसे लेके जाऊंगा तो टूट जाएंगी, ऐसे लेके जाऊंगा तो भी टूट जाएंगी, तो ऐसे लेके जानी है फिर घुमानी है। अरे क्लियर है सभी लोगों को? सो ऐसे लेके जानी है फिर ऐसे घुमानी है। A cross B, A cross B, A cross B, getting my point? तो आपको ए क्रॉस बी की डायरेक्शन बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए। क्या मेरी बात सभी लोगों को क्लियर है बच्चों? हाँ, टाइमिंग बेटा यही है क्लास का। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा कार्यक्रम, है ना। ए क्रॉस बी के डायरेक्शन में निकालना सीख लिए। मैंने आपको लास्ट लेक्चर में क्या बताया था? मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि अगर कोई मान लीजिए कोई वायर है, है ना, कोई वायर है जिससे करंट दौड़ रहा है ऐसे, मान लीजिए कोई वायर जिससे करंट दौड़ रहा है ऐसे, मैंने आपको बताया भी था ये बात कि कुछ करंट दौड़ रहा है ऐसे आई, ठीक है। ये मेरे पास, अरे यार, हाँ जी, हाँ हाँ हाँ, सुनिए सुनिए सुनिए, आपकी फीस कितनी है? मेरी तो कोई फीस नहीं है, फ्री में पढ़ ले तो मस्त रहे। और बोल, चलिए ये करंट आई है बेटा, फ्री में पढ़ लो, मस्त रहो, कोई दिक्कत नहीं है। चलो ठीक है, चलो ठीक है।
चलो ये करंट आई है, ऊपर दौड़ रहा है, करंट आई ऐसे करके। गेटिंग माय पॉइंट, आप लोगों को समझ में आ रही है मेरी बात अच्छे से, है ना? तो मुझको यहां से आर दूरी पर, ठीक है, मुझको यहां से आर दूरी पर मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है। तो याद है मैंने आपको बताया था कि यार आप डीएल ऊपर मानो, ये आर मानो, तो मैंने Biot Savart law क्या होता है, Biot Savart law की जो वैल्यू होती है एक्चुअली Biot Savart law की, वो होती है mu naught upon four pi, है ना, DL cross R by R cube into I. ये मेरा Biot Savart law होता है। इसमें जो डीएल और आर है उन दोनों के बीच में क्रॉस प्रोडक्ट है, तो I am writing DL cross R. Okay, what I am writing is DL cross R. So I will write DL cross R, तो मैग्नेटिक फील्ड जो आएगी वो अंदर की तरफ आ रही है। Are you getting my point बच्चों? तो मैग्नेटिक फील्ड कहां आ रही है? अंदर की तरफ आ रही है। This is DL, this is R, DL cross R is inside the plane. अगर आपको ऐसे याद नहीं करना, मतलब आपको डीएल क्रॉस आर या ए क्रॉस बी डायरेक्शन तो निकालनी आनी ही चाहिए, लेकिन आप शॉर्टकट तरीके से ये कर सकते हो कि आप पाम रूल ले लो, आप राइट हैंड को सीधा करो, अंगूठे को तुम करंट की डायरेक्शन में लेके जाओ, जिधर तुम्हारा पाम जाएगा उधर ही तुम्हारी मैग्नेटिक फील्ड आएगी। तो magnetic field will be inside और यहाँ पे आउटसाइड होएगी। ये बात मैंने बताई थी पिछले लेक्चर के अंदर। और इसकी जो वैल्यू होएगी ना बच्चों, वो मैंने इसको सोल्व करने के बाद जो वैल्यू निकाली, this is the finite infinite wire. कौन सा वायर है? Infinite wire. इवन मैंने आपको फाइनाइट क्या बताया था, पर मैं अभी इनफाइनाइट की बात कर रहा हूं right now. So right now I am talking about the infinite wire only. Are you getting my point? अच्छे समझ में आ रहा है बच्चों आप लोगों को? तो दिस इज इनफाइनाइट वायर, तो B will be equal to mu naught I by two pi R. Okay, या तो टू पाई आर बोल दो इसको, या टू पाई डी बोल दो, it depending on the distance R और D, whatever the distance is. तो this is my answer for this particular question. Okay, so भैया अगर मान लीजिए मेरे को एक इनफाइनाइट वायर की वजह से, करंट कैरिंग वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड पूछी जाए, तो मैं बताऊंगा उसकी वैल्यू आती है mu naught I by two pi R. चाहे तुम यहां लो, चाहे तुम ऊपर लो, चाहे तुम नीचे लो, क्योंकि इनफाइनाइट वायर तो सिमेट्रिक मैग्नेटिक फील्ड आएगी। अबे क्या यहां तक क्लियर है सभी लोगों को? और समझना, अगर मैं आपसे कहूं, अगर मैं आपसे कहूं कि भैया इसकी मैग्नेटिक फील्ड इस पॉइंट पर कितनी होगी आर डिस्टेंस पर, इधर की साइड में, सबसे पहले तो बच्चे करंट अगर ऊपर है तो पाम रूल का इस्तेमाल, देखो सबसे पहले डीएल क्रॉस आर से करते हैं। डीएल ऊपर है, आर इधर है, तो डीएल क्रॉस आर मतलब बाहर आ रहा है, ठीक है, मतलब है बाहर आ रहा है, मतलब मैग्नेटिक फील्ड बाहर आनी चाहिए। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया जी, मैग्नेटिक फील्ड आनी चाहिए बाहर की तरफ। ओके, सेकंड चीज क्या है कि करंट ऊपर की तरफ है और पाम मेरा बाहर की तरफ है। पाम रूल से अगर मैं करना चाहूं तो, तो करंट ऊपर है, मैंने अंगूठे की तरफ को करंट, करंट की तरफ अंगूठे को कर दिया और पाम मेरा बाहर की तरफ है, आउटसाइड द प्लेन है। तो व्हाट I will write is की यहां पे जो मेरा मैग्नेटिक फील्ड होएगा वो आउटसाइड द प्लेन होएगा and it will be equal to what, mu naught I by Two pi r. Again the value will be same, the magnitude will be same, but direction will change. So what is happening here is कि ये एक सर्कल बना देगा एक्चुअली ऐसा मैग्नेटिक फील्ड का। Are you getting my point बच्चों? क्लियरली समझ में आ रहा है बच्चों? क्या मेरी बात सभी लोगों को अच्छे समझ में आ रही है बच्चों? बढ़िया से, शानदार प्रकार से। तो इसको लिखिए, नरूका जी पढ़ा रहे हैं आपको, लिख लीजिए यहाँ पे, master class by Naruka ji. Okay चलिए, कैसे लग रहा हूं मैं? स्मार्ट लग रहा हूं ना? शानदार एकदम। चलिए, कौन कौन आदमी नहा धोकर आए हैं यहाँ पे? आधे तो ऐसे बिस्तर में पड़े पड़े पड़ रहे होंगे, आ, आ, एक आंख से, एक आंख को तो आराम दे रहे होंगे, है ना? ऐसे ही पढ़ते हैं मुझे बच्चे, आ, आ, पता है सर हम लेट नाइट, मैं सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग क्लास क्यों लगाता हूँ यार? मैं इंडिया में एक हैबिट बना रहा हूँ स्टूडेंट्स की, जल्दी उठने की, बहुत हो गया। चलिए ठीक है, नया पठान जी, नया पठान जी दोबारा सुनिए। नया पठान जी, इसकी जो वैल्यू आती है इनफाइनाइट वायर की बेटा, वो mu naught I by two pi r आती है। नया पठान जी एक और बात ध्यान समझिएगा, जिधर करंट है ना उधर अंगूठा लेके जाइए, और जिधर आपका पाम है उधर आप मैग्नेटिक फील्ड को लेके जाइए। तो इस तरफ लेके जाऊंगा तो अंदर की तरफ मैग्नेटिक फील्ड जाएगी, तो यहां अंदर आएगी और यहां आउट आएगी, मतलब आउटसाइड द प्लेन आएगी। गेटिंग माय पॉइंट? सभी लोगों को अच्छे से समझ में आ रही है क्या मेरी वार्तालाप? चलिए आगे बढ़ते हैं, यहां से आगे बढ़ते हैं बच्चों, यहां से और देखते हैं अब कुछ क्वेश्चंस। देखो एक क्वेश्चन है, एग्जैक्टली इस टाइप का एक क्वेश्चन neet में भी आया था, मतलब नॉट एग्जैक्टली बट इस टाइप का क्वेश्चन neet में भी आया था। उसमें क्या करा था उन्होंने, इस पॉइंट पी को उन्होंने ढाई मीटर बाहर लेने की जगह बीच में ले लिया था, बस इतना ही फर्क था। अब की बार मैंने बाहर ले लिया है, बाहर ले लिया है तो ये पीवाईक्यू जैसा क्वेश्चन भी हो गया है और साथ में हल्का सा डिफरेंट भी हो गया है। तो चलिए भैया फटाफट सोल्व कीजिए, पी पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड कितनी आएगी जल्दी बताइए, कम ऑन, फटाफट से मैं आपके उत्तर का इंतजार करूंगा, जल्दी से जल्दी से जल्दी से। भाई साहब मैं बता रहा हूं आप लोगों को, ये पांच एम्पियर है, घबराना नहीं है, पांच एम्पियर है, ये ढाई एम्पियर है, ये ढाई मीटर है, ये पांच मीटर है। मुझे पता है तुम लोगों को दिक्कत आ रही होगी वैल्यूज के अंदर। पांच एम्पियर ढाई मीटर। चलिए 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 चलिए, come on come on come on come on come on, okay जल्दी। पायल शर्मा आपकी स्कूल है, कितने बजे स्कूल है यार? ये तो स्कूल का तो बड़ा लफड़ा हो गया यार, क्या करोगे यार अभी? आजकल कोरोना वोरोना वैसे बहुत फैल रहा है। नहीं नहीं जाओ तुम स्कूल यार, बहुत टाइम हो गया तुम लोगों को। जो, जो बच्चों को स्कूल जाना है वो चले जाइए भाई साहब, स्कूल इज वेरी इंपॉर्टेंट।
चलिए जल्दी कीजिए, फटाफट से कीजिए, मैंने आपको वैल्यूज दे दी है, जल्दी निकालो फटाफट इसका आंसर, जल्दी इसका आंसर निकालो। कम ऑन बच्चों, एवरीवन बच्चों, कम ऑन, उत्तर दीजिए बच्चों, उत्तर। अबे होशियारों, magnetic field at point P due to both infinite long wire, दो इनफाइनाइट लंबे वायर है ऐसे, सोच इसकी वजह से पांच एम्पियर की वजह से इस पॉइंट पर कितना आएगा, mu naught I by two pi D, D कितना आएगा, पांच प्लस ढाई साढ़े सात मीटर। ओके, तो अगर मैं यहां पे लिखूं मैग्नेटिक फील्ड तो आएगी मेरी mu naught into I, I आएगा बच्चों मेरा पांच ampere divided by two pi into R, R आएगा मेरा साढ़े सात मीटर। ठीक है, सिमिलरली ढाई एम्पियर की वजह से कितना आएगा बच्चों, ढाई एम्पियर की वजह से आएगा म्यू नॉट है ना इंटू ढाई divided by two pi into ढाई। Are you getting my point? Mu naught into पांच करंट, करंट था इंटू टू पाई इंटू साढ़े सात इज द डिस्टेंस, प्लस दोनों की डायरेक्शन कहाँ आएंगी, अबे करंट ऊपर है तो मैग्नेटिक फील्ड अंदर आएंगी बे, इसमें भी देख लो करंट ऊपर है तो मैग्नेटिक फील्ड अंदर आएंगी बे। अबे क्लियर है ना बे, पक्का? अरे पायल शर्मा आठ बजे तो क्लास ही निमट जाएगी यार, क्या बात कर रही है। सर ढाई एम्पेयर क्यों नहीं लिया? बेटा लिया है ढाई एम्पेयर, देखना इधर नीचे वाले की तरफ, एक बार पांच एम्पेयर का लिखा है इस पॉइंट पर, एक बार ढाई एम्पेयर का लिखा है नीचे। देख म्यू नॉट इंटू ऊपर करंट की जगह ढाई लिख दिया, divide by two pi into R की जगह ढाई लिख दिया। ढाई क्यों लिख दिया सर नीचे? क्योंकि नीचे डिस्टेंस भी ढाई मीटर थी यहां से। अब जो कट सकता है उसको काट डालिए, अच्छे से काट डालिए बच्चों, बिल्कुल देख देख के काट डालिए, जो भी कर सकता है सब काट डालिए। ढाई से ढाई काट डाला अपन ने, वाह सर क्या बात है सर। इसको भी काट डालिए, इसको भी काट डालिए, किससे कितना काटोगे, ढाई से दो बार और तीन बार कट जाएगा। और मैग्नेटिक फील्ड की जो फाइनल वैल्यू आएगी वो आएगी दो इंटू म्यू नॉट बटे six pi plus mu naught बटे टू पाई। ओके, थ्री से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, ऊपर थ्री नीचे three, six pi, six pi six pi, ऊपर कितना आएगा बच्चों, फाइव म्यू नॉट बटे six pi. Answer five mu naught बटे सिक्स पाई। दो आंसर आ रहे हैं यहाँ पे, फाइव म्यू नॉट बटे सिक्स पाई की। बताइए कौन सा वाला सही है? सो, कौन सा वाला सही है बताइए बच्चों जल्दी से, कौन सा वाला सही है? देखो यहां से करंट ऊपर जा रहा है, पाम रूल लगाइए तो करंट के ऊपर की तरफ है, पाम अंदर पड़ रहा है, मतलब मैग्नेटिक फील्ड अंदर जाएगी, मतलब ये वाला मेरा करेक्ट है। Are you getting my point? Are you getting my point बच्चा? जल्दी बोलो।
हाँ भाई बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। थर्ड आंसर नहीं है नेहा पठान, राहुल राम, थर्ड आंसर नहीं है बेटा, सेकंड आंसर है, बी इज द आंसर। हाँ नेहा का तो सही था, बी इज द आंसर, ये second one is the answer. Clear है? क्लियर है सभी लोगों को? चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से। स्मार्ट लग रहे हैं ना मास्टर जी, बताइए फटाफट से, स्मार्ट लग रहे हैं कि नहीं लग रहे? हाँ चलिए आइए, जल्दी आइए बच्चों। चलिए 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 आगे बढ़ते हैं फटाफट से और क्वेश्चन देखते हैं। देखो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था। अब मैं आपको देखो इसमें किसी को दिक्कत तो नहीं है ना, किसी को दुख दर्द पेट दर्द किसी को दिक्कत विक्कत हो तो बोल दीजिए भाई साहब। सर मेरा सही था, okay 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 okay. चलिए बहुत बढ़िया जी, बहुत ही शानदार जी। इसी बात पे कार्यक्रम आगे बढ़ाते हैं जी जल्दी से। आज का अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये है, देखिए क्वेश्चन देखिए फटाफट से। Magnetic field at point P due to given current distribution is what? भाई साहब करंट इधर से आया इनफाइनाइट से जाएगा इनफाइनाइट में, पॉइंट पी पर निकालना है मैग्नेटिक फील्ड। जल्दी बताइए भैया किस किस को मेरी आवाज एकदम बढ़िया से आ रही है, जल्दी से बोल दीजिए ना फटाफट से, जल्दी से। अबे आ रही है ना, जल्दी से, come on come on come on. यहां ध्यान दीजिए, मुझे इसकी वजह से निकालना मैग्नेटिक फील्ड फटाफट से। करंट कैरिंग वायर है, आई आई आई, जल्दी कम ऑन। कितने लोग निकाल सकते हैं इसका आंसर? चलिए मैं तुमको साइड दे देता हूं, तुम क्वेश्चन देख लो, है ना। तो बोलते एसी बंद कर, ठंड लग रही है यार, कम कर देते हैं, ठंडा मौसम हो गया है ना। चलिए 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 चलिए, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, बहुत ही जबरदस्त। चलिए फटाफट से, चलिए जल्दी से। अच्छा तुम्हारे यहाँ पे पूरी रात बारिश हुई है। चलिए भैया मेरी बात समझना, ये करंट है आई, और ये जो आ, समझना, देखो इस करंट की, देखो सबसे पहले डायरेक्शन से कंफर्म हो जाओ। करंट ऐसे आया बच्चों तो मैग्नेटिक फील्ड होगी अंदर की तरफ। हाँ सर ये तो क्लियर है सर, अच्छे से क्लियर है सर, बहुत बढ़िया। करंट ऊपर गया बच्चों तो मैग्नेटिक फील्ड होगी अगेन अंदर की तरफ, ये भी क्लियर है भाई साहब। अब यहां पे दो वायर है, मैं क्या करूंगा, दोनों वायर की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड आएगी वो अंदर आएगी। तो मुझे इतना पता है कि जो नेट मैग्नेटिक फील्ड आएगी वो अंदर की तरफ ही आएगी।
ओके, अब बात ध्यान समझना, अगर मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ आएगी बच्चों तो ये मेरे पास में क्या है, करंट है आई। क्या करंट है मेरे पास में, ये आई करंट है। बहुत बढ़िया जी, बहुत ही शानदार जी। ये मेरे पास में क्या है, करंट है आई। यहां तक क्लियर है बच्चों। अब बात कर रहे हैं यहां पे हम लोग, यहां पे हम लोग बात कर रहे हैं कि इस जगह पर, ठीक है, इस जगह पर मुझको मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है B1। B1 बोलो तो मुझे इस पार्ट के निकाल, मेरे पास दो पार्ट है, एक ऊपर वाला है, एक लेटा वाला है, एक वर्टिकल है, तो मेरे को दोनों का निकालना है। Are you getting my point बच्चों? और दोनों का जोड़ देना है, क्योंकि दोनों का जो आएगा ना वो आएगा सम ऊपर अंदर की तरफ। क्या क्लियर है ना भाई? देख हाथ चलना चाहिए, मैं शुरू से बोल रहा हूं, अगर हाथ नहीं चल पाता है ना आपका तो व्यर्थ है फिर जीवन ही मैग्नेटिक फील्ड के अंदर। तो भाई साहब हाथ बहुत अच्छे से चलना चाहिए क्लियरली, बहुत ही बढ़िया तरीके से। आपको हैंड को स्ट्रेट कीजिए, करंट की डायरेक्शन में लेके जाइए, जिधर पाम जाएगा ना उधर ही तुम्हारा मैग्नेटिक फील्ड जाएगा। Are you getting my point? Similarly what happens, इधर आप करंट ऊपर जाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ जाएगा। अब क्लियर है ना अच्छे से, बढ़िया से, शानदार प्रकार से, जोरदार प्रकार से। फटाफट से बच्चों वीडियो को लाइक मारो जल्दी से, कम ऑन, भर भर के लाइक मारो बच्चों जल्दी से, कम ऑन जल्दी से, बहुत देर के बाद बोला है मैंने, जल्दी से फटाफट से वीडियो को भर भर के लाइक मारो, कम ऑन जल्दी से, जल्दी से, जल्दी से, फटाफट से, फटाफट से, फटाफट से, come on come on come on. चलिए अब मेरी बात समझिए, देख याद कर वो दिन जब मैंने आपसे कहा था कि जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो एक्चुअल में हम लोग कैसे निकालते हैं, याद कर, वो निकालते हैं म्यू नॉट आई बाय, अब लेट सपोज कि भाई ये डिस्टेंस जो थी ना हमारी वो आ, कितनी थी, उसको आर मान लीजिए, है ना, आर मान लीजिए, डायग्राम में वैसे आर गिवन, आर गिवन नहीं थी, चलो आर मान लीजिए, है ना, इसको मान लीजिए आर, इसको ये डिस्टेंस आर मान लीजिए, तो ये डिस्टेंस हो जाएगी मेरी आर बाय रूट टू। ओके, इसको आर मान लीजिए, यहां से यहां तक की डिस्टेंस को, तो हो जाएगा मेरा R by root two. Similarly ये वाली डिस्टेंस मेरी कितनी हो जाएगी, आर बाय रूट टू बन जाएगी। अब क्लियर है? अब समझना बच्चों, अगर ये distance R by root two है ना, और अगर ये पॉइंट मेरा बी है ना, तो कितना आएगा, mu naught I by two pi, नहीं, mu naught I by four pi R by root two, और अंदर कितना आएगा, अंदर आएगा, देखो ऊपर वाला जो एंगल बनाएगा ना थीटा वन, वो बनेगा साइन 90, तो I will write sine 90। Similarly जो मेरा नीचे वाला जो एंगल आएगा वो कितना एंगल फॉर्म कर रहा होगा, 45 डिग्री। ये आपको क्लियर होना चाहिए, कितना एंगल फॉर्म कर रहा होगा बच्चों, 45 degree. Getting my point, getting my point. तो 45 डिग्री आएगा बच्चों यहाँ पे। तो व्हाट आई विल राइट कि यहाँ पे, यहां पर जो आएगा बच्चों वो आएगा यहाँ पे साइन 45।
ठीक है, साइन नब्बे प्लस साइन पैंतालीस तो मतलब one plus one by root two, तो आई विल राइट कि यहां पे हो जाएगा मेरा one plus one by root two. अब तो समझना, सेम चीज यहां पर भी मेरी इसकी वजह से भी सेम आएगी, तो एक्चुअल में डबल हो जाएगा, डबल। ओके, ये क्या हो जाएगा एक्चुअल में डबल हो जाएगा। तो I will just double it and I will write the answer. तो फटाफट देखिए मैं आंसर कैसे लिखूंगा बच्चों, जल्दी से देखिए। Come on everyone, come on come on come on. Mu naught I by four pi into R, root two ऊपर चला जाएगा और अंदर बचेगा one plus one by root two, और इसको डबल कर दीजिए तो ये आएगा मेरा इसका आंसर। इसको अंदर ले जाइए टू रूट टू को, तो यहाँ पे काटा पीटी हो जाएगी और इसका जो आंसर आएगा वो कितना आ रहा है बच्चों देखिए फटाफट से। देखिए इसको आप अंदर लेके चले जाइए तो कितना आएगा two into root two mu naught I by two pi sorry four pi R. इसको अंदर लेके चले जाइए आप, बन जाएगा ये root two plus one by root two से रूट टू कट जाएगा। तो देखिए क्या आएगा यहाँ पे, टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आएगा mu naught I by two pi R. पहली बात तो रूट टू को अंदर ले जाइए, अंदर बन जाएगा रूट टू प्लस वन, ये आ रहा है साहब मैग्नेटिक फील्ड, और इनसाइड द प्लेन आएगा साहब, ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट आएगा। किस किस ने ऑप्शन नंबर फोर सही दिया था? राहुल राम गलत है, ठीक है, सुष्मिता चौधरी गलत है। अबे अगर इसी को सोल्व करना होता ना, एक कोई बच्चा होता है ना जिसको जिसको क्लास के अंदर शैम्पू बोलते हैं लोग, वो भी कर देता है इसको, ठीक है। It is not the big deal. बात ये थी कि मुझको क्वेश्चन का आंसर निकालना है। ओके चलिए, अबे इसको कौन सा सोल्व करना कोई बड़ी तोप उखाड़ने वाली चीज थी, वैल्यू तो पुट करनी है। इसको सोल्व करना कौन सी कोई तोप उखाड़ने वाली चीज थी? चीज तो ये है ना कि क्या आप उससे आंसर पे आ सकते हो क्या? Why I multiply with the two, मैंने टू से क्यों मल्टीप्लाई किया है? क्योंकि भैया यहाँ पे एक वायर नहीं है, यहाँ पे दो वायर है। एक स्ट्रेट वायर है उसकी वजह से अंदर आएगा, एक हॉरिजॉन्टल इसकी वजह से भी अंदर आएगा, और दोनों की वैल्यू फॉर्चुनेटली सेम आएगी, इसीलिए मैंने मल्टीप्लाइड बाय टू करा है, क्योंकि I have to write the magnetic field due to both the wires. Clear है सभी लोगों को? क्लियर है सभी लोगों को? बढ़िया से, अच्छे से, शानदार, बहुत ही बढ़िया। वीडियो को लाइक मारिए बच्चों, जल्दी से जल्दी से, come on come on come on, जल्दी से वीडियो को लाइक मारिए फटाफट से, कम ऑन। किसी को जरा भी परेशानी दुख दर्द हो तो मुझे जरूर बता दीजिएगा। बाकी इसको फटाफट से आप लोग नोट डाउन कर लीजिए अपनी कॉपी में इस लॉकडाउन के टाइम में, जल्दी से फटाफट से।
जल्दी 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 जल्दी, come on, video like, video like, video like, video like, video like. इधर उधर तो वैसे बहुत लाइक मारते हो, कहीं पढ़ाई की चीजों पे भी लाइक मार दिया करो। ओनली फोकस, ध्यान से सुन बेटा, ये यहां तक समझ में आया ओनली फोकस? मैंने यहाँ पे क्या करा था, आधे वायर का निकाल लिया था, ठीक है, मैंने यहाँ पे आधे वायर का निकाल लिया था, फिर मैंने बचे, बचे हुए आधे का और निकाल लिया। तो बचे हुए आधे का कैसे निकालेंगे, देखो दोनों की डायरेक्शन अंदर ही आ रही है, ठीक है, दोनों डायरेक्शन अंदर आ रही है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि दोनों की डायरेक्शन अंदर आ रही है, उसके साथ ही साथ दोनों की वैल्यूज भी सेम आएंगी। क्या यहां तक क्लियर है सभी लोगों को? ओनली फोकस समझ में आई मेरी बात अच्छे से? बच्चों पहले वीडियो को लाइक मारो जल्दी से, कम ऑन, 40 पार करा दो फटाफट से, कम ऑन जल्दी से जल्दी से, कम ऑन फटाफट से, 40 पार फटाफट से। ओके, तो देखिए भाई मैंने आपसे क्या बोला कि यार इस प्रकार से मैंने इसकी वैल्यू निकाली है। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बातें करते हैं और भी बहुत ही प्यारी प्यारी सी बातें। चलिए इससे पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात और बताता हूं इसी के ऊपर किस प्रकार के क्वेश्चंस और बन सकते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए कि भाई मेरे पास में ये वायर था, करंट कैरिंग वायर था, ठीक है, ऐसे कोई वायर था, और सिमिलरली यहां पे एक और वायर था ऐसे, ठीक है, ऐसे वायर था, ऐसे दो वायर थे। भाई मेरी बात समझना, इस वायर में करंट दौड़ रहा था आई, इसमें दौड़ रहा था आई, ठीक है, इसमें दौड़ रहा था आई, इसमें दौड़ रहा था आई। गेटिंग माय पॉइंट बच्चों? तो उसे करंट दौड़ रहा था आई और आई। ओके, मुझको निकालना है इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड। जल्दी बताइए फटाफट से। Both are infinite wires, both are which type of wire? Infinite parallel wires. Oh my god, infinite parallel wire. जल्दी बताइए फटाफट से इसका आंसर, कम ऑन फटाफट से, come on, infinite parallel wires, जल्दी से कम ऑन फटाफट से कम ऑन, इसका उत्तर दीजिए बच्चों जल्दी से, कम ऑन, जल्दी से वीडियो को लाइक मारिए, जल्दी से वीडियो को लाइक मारिए बच्चों, जल्दी से जल्दी से फटाफट से, come on come on come on come on come on, ठीक है, कम ऑन।
जल्दी से फटाफट से आंसर दीजिए बच्चों। देखिए मेरी बात समझना, इसका करंट है आई, तो इधर मैग्नेटिक फील्ड जो आएगी इस वायर की वजह से आएगी म्यू नॉट, सॉरी इसको मैं कुछ अलग कलर से लिखता हूं, चलिए ठीक है इसी से लिखते हैं पिंक से, mu naught I by two pi R. देखो डायरेक्शन का खेल है, इसकी वजह से अंदर जाएगी, इन भाई साहब की वजह से नहीं, भाई साहब नीचे हैं, इनकी वजह से अंदर जाएंगे, दोनों की वजह से अंदर जाएंगे तो जुड़ जाएंगी, तो it will become what, mu naught I by two pi R and direction will be equal to what, inside the plane. Okay, now just add both of them, then what you will get is this will be equals to mu naught I by pi r. समझ में आई मेरी बात अच्छे से, बढ़िया से, शानदार प्रकार से, जोरदार प्रकार से, जबरदस्त प्रकार से? अरे बोल दीजिए बच्चों, अबे आया ना बच्चों, अबे कमॉन ना बच्चों, पक्का ना बच्चों, शानदार ना बच्चों। चलिए ठीक है, इसी बात पे आगे बढ़ते हैं भाई साहब, कमॉन। एक और सवाल देता हूं आपको इसी प्रकार का, क्योंकि ये सवाल पे सवाल देना बहुत जरूरी है। सवाल पे सवाल, सवाल पे सवाल, सवाल पे सवाल, सवाल पे सवाल, खचाक खचाक, है ना। और यहां पर मुझको निकालना है, ये डिस्टेंस है, ये मिड पॉइंट है, यहां मुझको निकालना है बी। करंट है आई, करंट है आई, जल्दी बोलिए। हाँ आ, बिल्कुल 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 प्रेमा जी, बिल्कुल ध्यान से सुनिए जी, प्रेमा नहीं प्रेरणा जी, ध्यान से सुनिए जी। देखो करंट बेटा अंदर की तरफ जाएगा, इसका करंट बेटा अंदर जाएगा, दोनों का ऐड हो जाएगा, दोनों इनफाइनाइट वायर है तो mu naught I by two pi R होगा, तो mu naught I by two pi R plus mu naught I by two pi R, दोनों मिला के हो जाएगा mu naught I by pi R. यहां तक क्लियर है प्रेरणा जी? प्रेरणा जी ठीक है, दोनों का ऐड करना है अपने को, ठीक है। जल्दी से फटाफट से बच्चों, जल्दी से बच्चों, कम ऑन। इसका कितना आएगा मैग्नेटिक फील्ड, कितना आएगा इसका मैग्नेटिक फील्ड कितना आएगा बच्चों इसका? चलिए फटाफट से उत्तर दीजिए इसका जल्दी से। चलिए चलिए चलिए, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, शानदार। सो बी पॉइंट पे जो मैग्नेटिक फील्ड आएगा वो आएगा जीरो। ओके, बी पॉइंट पे जो मैग्नेटिक फील्ड आएगा बच्चों कितना आएगा? जीरो आएगा। यहां तक क्लियर है सभी लोगों को?
ओके कमलेश जी, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब समझना यार, मैं आपको मैंने क्या क्या बताया आपको, मैंने देखो मैं दोबारा से बताता हूं, मैंने आपको इनफाइनाइट वायर का बताया। ड्यू टू इनफाइनाइट वायर हम लोग क्या लगाते हैं, हम लोग पाम रूल लगाते हैं। इवन आप पाम रूल मत लगाइए, आपको बस डीएल क्रॉस आर आना चाहिए। अगर आप डीएल क्रॉस आर से करोगे तो मैग्नेटिक फील्ड की जो वैल्यू होती है वो ये होती है mu naught I by four pi DL cross R by R cube. अगर आपको डीएल क्रॉस आर समझ में आता है तो ये ऊपर डीएल है, इधर आर है, DL cross R, magnetic field जाएगी अंदर की तरफ। ये डीएल है, इधर आर है, DL cross R, magnetic field आएगी बाहर की तरफ। Are you getting my point बच्चों? चलिए चलिए मैंने इनफाइनाइट वायर का बताया आपको। अब इनफाइनाइट वायर के बाद हम लोगों ने क्वेश्चन किया जो कि एक्चुअल में पीवाईक्यू है, लेकिन उसको हल्का सा मॉडिफाई किया हुआ है। तो बस पॉइंट को उठा के बाहर रख दिया और हमारे पीवाईक्यू का अर्थ का कुछ और वैल्यू बन गया। मतलब हमारे पीवाईक्यू की वैल्यू जो है, हमारे पीवाईक्यू का जो, जो वे ऑफ रिप्रेजेंटेशन है क्वेश्चन का, वो एकदम चेंज हो गया है और उससे आंसर भी एकदम चेंज हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। उसके बाद फिर हम लोगों ने क्या बात करी, उसके बाद हमने बात करी यहाँ पे कि हम लोगों ने क्या करा कि एक इनफाइनाइट वायर को बीच से मोड़ दिया, है ना। अब पूछ रहे हैं कि बताइए आर दूरी पे कितना आएगा मैग्नेटिक फील्ड, इससे दोनों की कॉर्नर से। जल्दी से वीडियो को लाइक मारते चलो, वीडियो को लाइक मारने में कोई कमी नहीं होनी चाहिए भाई साहब, भर भर के वीडियो को लाइक मारो। अगर दो आईडी है तो दोनों से मारो जल्दी से, कम ऑन। वीडियो लाइक मारने में कोई कमी नहीं होनी चाहिए, जल्दी से फटाफट से come on come on come on बच्चों, कम ऑन जल्दी से। चलिए infinite parallel wires, infinite parallel wire मैंने ऐसे लिए हैं, दोनों की डायरेक्शन ऑपोजिट ली है तो इस तरह से आंसर आएगा। दोनों की डायरेक्शन मैंने सेम लिए और आर आर डिस्टेंस पे तो जीरो आएगा। ये सब बातें आपको अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। क्या मेरी बात आप सभी लोगों को बढ़िया से पता है, समझ में आई, मस्त लगी? तो फिर मैं आगे बढ़ता हूं नेक्स्ट चीज पर। चलिए चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़े बच्चों, कम ऑन। चलो स्टार्ट करते हैं हमारा कार्यक्रम जल्दी से। हाँ, अब है magnetic field on the axis of on the axis of circular current loop. देखो यार, ये जो पर्टिकुलर चीज है ना, अरे यार ये तो डरावना दिख रहा है, आई मीन दिख ही नहीं रहा है। तो एक काम करते हैं, थोड़ी सी इसकी लाइटिंग्स को कम करते हैं, एक सेकंड रुको, तो दिखाने का प्रयास करते हैं आप लोगों को। एक सेकंड, मुझे चेक करना है दिख रहा है कि नहीं दिख रहा। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार।
चलिए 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 चलिए, अब दिखा ncert से उठाया हुआ, ncert से छापा हुआ कंटेंट ही है, ठीक है। इस स्लाइड में एक्चुअली ncert का स्क्रीनशॉट है। ncert से मैं इसलिए लेकर आया हूं ताकि आपको बच्चों एग्जैक्टली ncert की चीज समझ में आ जाए कि ncert ने उस, उस चीज को किस प्रकार से एक्सप्लेन किया है। देखो ncert ने इसके अंदर डेरिवेशन नहीं किया, ncert ने बड़ी बुद्धि चलाई है जोरदार। उन्होंने क्या करा कि बहुत लंबी चौड़ी थ्योरी लिखी है और उससे आंसर निकाल दिया। Are you getting my point बच्चों? सबसे पहले तो तुम ये समझना कि यहां पर मैं biot savart law लगा सकता हूं। Biot savart law को यूज करने के बाद इसका आंसर आता है। तो मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं, क्या आप लोग तैयार हो? क्या आप लोग उत्तर देने के लिए तैयार हो? जल्दी बोलिए, क्या आप लोग उत्तर देने के लिए तैयार हो बच्चों? क्या आप लोग उत्तर देना चाहते हो? ठीक है, तो सुनिए मेरी बात ध्यान समझिएगा। यहां पे जो समझना, ये मेरे पास में स्मॉल आर वेक्टर है, ठीक है, ये क्या है मेरे पास में स्मॉल आर वेक्टर है, और ये मेरे पास में डीएल वेक्टर है। डीएल वेक्टर बोले तो रिंग का इस तरफ वेक्टर है, आर वेक्टर इधर है। What is the angle between DL and R? What is the angle between DL and R? जल्दी बोलिए, डीएल और आर के बीच में क्या एंगल होगा? What is the angle between DL and R? What is the angle between DL and R? अबे ऐसे रिंग होगी तो डीएल ऐसे होगा और आर ऐसे होगा, दोनों के बीच का एंगल क्या है? अबे इतना इशारा कर दिया, अब तो आंसर दे दो जल्दी। थीटा, बहुत ही बढ़िया नाना जी, इन भाई साहब को देखो थीटा। चलिए हाँ, थीटा 90, अब ठीक है। तो 90 होता है, दोनों के बीच का एंगल जो है बच्चे वो 90 होता है। इसका मतलब जब मैं, जब मैं biot savart law लगाता हूं तो we, we use the Biot Savart law here, and the value of Biot Savart law is, we know that it is mu naught by 4 pi d, या this is r, तो I will write 4 pi not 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 r, and I will write 4 pi into dl cross r divided by r. तो जब मैं dl cross r को लिखूंगा तो I can write d into dl into l, sorry dl into r into sin 90। तो r से r कट जाएगा तो dl by r square आएगा, sin 90 की वैल्यू 1 आएगी। ओके, तो यहाँ पे बच्चों, यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे हम लोग इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड निकालते हैं जो कि डीएल सामने है, आर इधर है। तो मैग्नेटिक फील्ड क्या आएगी देख समझ, डीएल सामने है, आर इधर है। मेरे को ध्यान से देखिएगा, जिधर मेरा ये वाला हाथ है ना उधर मेरा डीएल है, और जिधर मेरा दूसरा वाला हाथ उधर मेरा आर है। तो सोच ये डीएल है और ये आर है, तो डीएल क्रॉस आर।
DL cross R, DL cross R, DL cross R. क्या मेरी बात समझ में आ रही है सभी लोगों को? डीएल क्रॉस आर, यहां तक क्या सभी लोगों को क्लियर है बच्चों अच्छे से? चलिए यहां तक सभी लोगों को क्लियर है बढ़िया से, ओके क्लियर है बच्चों। तो डीएल क्रॉस आर किधर आएगा मेरा, इधर आएगी मेरी मैग्नेटिक फील्ड डीबी, और उसके दो कंपोनेंट करूंगा, एक परपेंडिकुलर एक हॉरिजॉन्टल। परपेंडिकुलर ऑटोमेटिक कट जाएगा, सिर्फ हॉरिजॉन्टल बचेगा, जिसकी वैल्यू अगर मैं सोल्व करता हूं तो आती है ये वाली, जो कि आपको याद रखनी है, mu naught I by R square, sorry mu naught I R square divided by two into X square plus R square की पावर थ्री बाई टू। क्या यहां तक सभी लोगों को क्लियर है बढ़िया से, शानदार प्रकार से? अरे बहुत इंपॉर्टेंट है होशियारों, ओ होशियारों बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा बताइए एक्स क्या है इसके अंदर, वेरिएबल की कांस्टेंट? इस पर्टिकुलर वैल्यू में एक्स की वैल्यू क्या है? एक्स इज ए वेरिएबल और कांस्टेंट, X is a variable और कांस्टेंट। याद कैसे करें? याद तो करना पड़ेगा इसको यार। याद करने का बेस्ट तरीका है राहुल कुमार कि इसके ऊपर बेस्ड, बेस्ड है ना, कम से कम पंद्रह क्वेश्चन ढूंढ लो और उन पंद्रह क्वेश्चंस को कीजिए और इस फॉर्मूले को सामने रख लीजिए पेपर पर लिख के, और पेपर पर लिख के वह क्वेश्चन फॉर्मूले को देख देख के लिखिए बार बार। पंद्रह क्वेश्चन करोगे तो पंद्रह बार देखना पड़ेगा, पंद्रह बार देख, तुम तो पंद्रह क्या तीस बार देखोगे, हर बार दो बार देखोगे, ठीक है, तो तीस बार देखना पड़ेगा, तो जितनी बार देखोगे उतने बार ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। Yes, good morning, good morning, good morning, अभी तक भी गुड मॉर्निंग चल रहा है। चलिए आया समझ में कैसे याद करना? पहले वीडियो को लाइक मारो भैया जल्दी से, कम ऑन। अबे x is a variable और कांस्टेंट, x वेरिएबल की कांस्टेंट है, होशियार हो, जल्दी से वीडियो को लाइक मारो। ऊपर नरुका टेन लिखा है, अभी नौ बजे क्लास है मेरी, ठीक है। वहां पे एकदम शुद्ध स्टूडेंट मिलते हैं, वहां पे आपको शुद्ध स्टूडेंट। प्लस में क्या होता है ना कि शुद्ध स्टूडेंट मिलते हैं, टीचर से बात कर सकते हैं, है ना। चलिए इसी बात पे आगे बढ़ते हैं, कम ऑन, बहुत ही बढ़िया जी। तो ये हो गया मेरा वैल्यू जिसको मुझे याद करनी है बच्चों। अब तू सोच के देख, खुद सोच के देख, अगर मैंने x की वैल्यू जीरो कर दी, if x is equal to zero, तो खुद बता यहाँ पे x की वैल्यू मैंने जीरो कर दी तो इसमें क्या फर्क आएगा? X जीरो का मतलब क्या है बच्चों? X जीरो का मतलब क्या है बच्चों कि ये x जीरो का मतलब यह है कि मेरा मैग्नेटिक फील्ड मुझको पॉइंट ओ पर निकालना पड़ेगा।
एक्स जीरो का मतलब होता है कि पॉइंट पी जो होता है वो मेरा आ, मुझको जो है मेरा मैग्नेटिक फील्ड जो है वो ओ पॉइंट पर निकालना पड़ेगा। ओके, तो नहीं बी मैक्स की वैल्यू नहीं बोल रहा हूं मैं, मैं तो ये बोल रहा हूं कि एक्स की वैल्यू जीरो का मतलब ये है कि मेरे को जो मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है वो सेंटर पे निकालनी है। और अगर मैं सेंटर पे निकालूंगा देवेश गुप्ता जी, अगर मैं सेंटर पे निकालूंगा तो सेंटर पे जो मेरी वैल्यू आएगी एक्स की वैल्यू जीरो पटको, तो आर स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू। अब आर स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू क्या होता है, देखो जब भी दो पावर्स होती है ना एक के ऊपर एक, तो उनको मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो टू टू को खत्म कर देगा, आर क्यूब बचेगा नीचे, नीचे आर क्यूब ऊपर आर स्क्वायर, तो फिर से काटा पीटी बचेगी, युद्ध होएगा, और जो फाइनली बचेगा वो बचेगा मेरा कितना, magnetic field will be equal to mu naught I by two R. क्या यहां तक मेरी बात सभी लोगों को बढ़िया से क्लियर है क्या? अरे बोल दो ना जरा, mu naught I by two R, यहां तक क्लियर है क्या? अरे बोल दो ना जरा, मैग्नेटिक फील्ड बराबर mu naught I by two R. अबे क्या क्लियर है क्या? अरे क्या पक्का क्लियर है क्या? अरे शानदार क्लियर है क्या? पक्का क्या? बोल दो ना जरा। बहुत बढ़िया सीमा वर्मा जी, बहुत बढ़िया एवरीवन जी, बहुत बढ़िया देवेश गुप्ता जी, ये वैल्यू आएगी। इसको आगे किताबों में या बड़े बड़े ग्रंथों में समझाया गया है। इसकी जो वैल्यू आती है mu naught I by two R आती है, नंबर ऑफ टर्न बढ़ा देंगे तो इतनी हो जाएगी। बच्चे रटते हैं बैठे बैठे, mu naught I by two R आती है, mu naught I by two R आती है, mu naught I by mu naught N I by two R आती है। अगर मान लीजिए नंबर ऑफ टर्न्स एन हो जाएंगे। अबे क्या होशियार चंद हो क्या? एन मतलब नंबर ऑफ टर्न्स, सिंपल सी बात है। एक का अगर इतना है तो एन का कितना आएगा, सीधा मल्टीप्लाई करते हैं। काहे रट रहा है उस चीज को? मैं तो कह रहा हूं जब अपने को रटने का कष्ट करना ही पड़ रहा है, जब हमको रटने का कष्ट करना ही पड़ रहा है तो हम इसको रट लें, इसमें एक्स की वैल्यू जरूर डाल देंगे, सी आ जाएगा mu naught I by two R. हालांकि इसके इतने इतने सारे हम लोग एग्जाम्पल्स करेंगे ना, हमको वैसे ही रट जाएगा। अबे क्या यहां तक क्लियर है बच्चों? सही बात तरीके से क्लियर है, अच्छे से बढ़िया से क्लियर है, अच्छे से बढ़िया से? भाई साहब बहुत लल्लू चीज थी, अगर ये भी लोगों को क्लियर नहीं है तो फिर बहुत परेशानी वाली बात है। ठीक है, चलिए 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 चलिए। Good morning Pankaj ji, good morning. अबे जल्दी से वीडियो को लाइक मारो यार, क्या कर रहे हो यार, फटाफट से वीडियो को लाइक मारो बच्चों जल्दी से, कम ऑन, वीडियो को like, video like, video like, come on, फटाफट से जल्दी से वीडियो लाइक। चलिए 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 आगे बढ़ते हैं, फटाफट से आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए मैं आपके सामने कुछ इतिहास खुद को दोहराता है उस प्रकार के कुछ क्वेश्चन लेकर आया, ठीक है, क्योंकि इतिहास खुद को दोहराता है।
A wire carrying current I has the shape as shown in the figure. अब यार ये क्वेश्चन है ना 2015 के कैंसिल पेपर में आया था, मतलब 2015 में जो पेपर हुआ था वो कैंसिल हो गया था बाद में, तो उस पेपर में ये आया था, ठीक है। तो बताइए भैया कितना आंसर आएगा इसका, जल्दी से बताइए फटाफट से, आप ही का इंतजार है उत्तर का, जल्दी से बताइए फटाफट से। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत वीडियो लाइक मारो जल्दी से, कमॉन बच्चों, कमॉन फटाफट से बच्चों, जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से फटाफट से, जल्दी से फटाफट से, जल्दी से फटाफट से, क्योंकि इतिहास खुद को दोहराता है, इस बात को ध्यान रखना। इतिहास क्या करता है, खुद को दोहराता है, है ना? मतलब फिर से पेपर कैंसिल होएगा सर इसका मतलब। खमान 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 खमान, जल्दी से कर दो बच्चों, जल्दी से कर दो। अबे क्या सोच रहे हो यार, दो इनफाइन, देखो मेरी बात समझ, सेमी इनफाइनाइट वायर है। सेमी इनफाइनाइट वायर का मतलब होता है, जैसे मान लीजिए कि भाई तेरे पास में कोई इनफाइनाइट वायर है खचाक, लेकिन वो इनफाइनाइट वायर यहीं खत्म हो गया, मतलब वो एक सेमी इनफाइनाइट वायर बन गया, ठीक है। तो इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड आती है ना वो कितनी आती है, mu naught I by four pi D. इसमें ऊपर वाला एंगल तो आएगा साइन 90, बट नीचे वाला आएगा साइन 0, और साइन 0 की वैल्यू बचपन से 0 होती है, साइन 90 की वैल्यू 1 होती है, तो its value will become mu naught I by four pi D. Okay, now in this particular question what I will write is कि यहां पर मेरे पास में एक नहीं है, दो वायर है सेमी इनफाइनाइट। इसकी वजह से देखो मैग्नेटिक फील्ड कहां जा रही है, नीचे। इसकी वजह से कहां आ रही है, नीचे। दोनों की वजह से कहां जा रही है, नीचे। क्या मेरी बात क्लियर है, नीचे। तो इसका मतलब भैया दो मैग्नेटिक फील्ड जाएगी, दोनों नीचे आएगी, दोनों का सम कर दीजिए कितनी आएगी, तो मैं अच्छा नीचे क्या है, माइनस के कैप, तो आई विल राइट कि माइनस म्यू नॉट आई, देखो फोर पाई डी था ना, तो I will write four pi D, लेकिन यहां पे बच्चों दो है हमारे पास में, तो I will write multiply by two into क्या इंटू क्या इंटू क्या इंटू के कैप, ठीक है। तो ये जाएगा mu naught I by four pi D into two into K cap. Similarly अगर मैं बात करूं इस आर्क की, तो देख आर्क आधा है, अगर पूरा होता तो mu naught I by two R होता, अगर आधा है तो mu naught I by four R होगा। तो आई विल राइट व्हाट बच्चों, mu naught I by four R.
यहाँ पे भी आर आएगा, इनटू किधर जाएगा, अंदर की तरफ, मतलब माइनस आई कैप की तरफ। तो कितनी वैल्यू आएगी इसकी बच्चों, ओ प्यारे प्यारे बच्चों, वैल्यू आएगी minus, minus mu naught I by four R I cap minus mu naught I by four R, four pi R into two. क्या समझ में आया सभी लोगों को बढ़िया से? अरे बोल दो ना जरा, पक्का ना जरा। भाई साहब 2015 का कैंसल्ड पेपर है ये, लेकिन सवाल बहुत प्यारा है। सवाल वाई कैंसल्ड, <laughs> यार तो कुछ कारण होते हैं हर साल कुछ ना कुछ, तो उसमें से कोई मुद्दा बड़ा उड़ गया होगा, उसके चक्कर में हो गया था कैंसिल। 15 का तो मुझे याद नहीं, 16 का जरूर हुआ था दो बार, है ना, क्योंकि 15 तक मैंने सिर्फ आईआईटी के लिए पढ़ाया था। मैंने अपने जीवन का पहला बैच जो था neet का वो 16 में लिया था, ठीक है। उससे पहले से रैंडमली किसी को गाइडेंस वगैरह होती थी या बातचीत होती थी तो कर लेते थे, बट जो ऑफिशियली जो मैंने बैच लिया था, पहला बैच अपना जीवन का neet के लिए, वो 16 में लिया था। उससे पहले मैं प्योर सिर्फ आईआईटी एडवांस के लिए पढ़ाता था, ठीक है। उस समय एडवांस और ये मतलब क्या होता कि हमारे टाइम पे ना इसको ट्रिपल ई और जेई बोला करते थे, IIT JEE and triple E. तो हम लोग भी बस इसी तरीके से मानते थे कि भाई आईआईटी जेई के लिए अलग है, ट्रिपल ई के लिए अलग है। फिर बाद में एडवांस और मेंस बन गया। चलिए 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 चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत ही शानदार, यहां तक क्लियर है सभी लोगों को बढ़िया से। चलिए एक और क्वेश्चन कराता हूं मैं आपको बढ़िया से शानदार था बच्चों। इतिहास खुद को दोहराता है, तो इसी बात पे इसको देखो, 2012 का क्वेश्चन है। Two similar coils of radius R are plying concentrically with their planes at right angle to each other. The current flowing in the, them are I and 2I respectively. The resultant magnetic field at the uh, center will be equals to what? खतरनाक। देखो ऐसे निकालेंगे, कचाक कचाक, ओहो गजब। ऐसे दो कॉइल से बच्चों ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, ऐसे दो कॉइल्स। अब इन दोनों कॉइल से सर जी, इन दोनों कॉइल से सर जी ऐसे एक मैग्नेटिक फील्ड इधर गई सर जी, और दूसरी वाली जो जाएगी सर जी, एक की वजह से देखो ये वाला है, अगर मान लीजिए करंट दौड़ा इसमें आई ऐसे तो मैग्नेटिक फील्ड जाएगी इधर, इसमें करंट दौड़ा ऐसे तो मैग्नेटिक फील्ड जाएगी ऊपर। ओके सर जी, ओके सर जी, मैग्नेटिक फील्ड जाएगी ऊपर, दोनों की मैग्नेटिक फील्ड बराबर होगी। सर काहे बराबर होगी? अबे कॉइल की तो सेम होगी ना, mu naught I by two R, value same होगी, मतलब सॉरी वैल्यू क्या, दोनों का जो फॉर्मूला है वो सेम होएगा, लेकिन दोनों के अंदर जो करंट है ना वो डिफरेंट है। तो एक के अंदर आई है, एक के अंदर टू आई है, तो it will become mu naught into two I by two R.
ओके, दोनों का रेडियस सेम है। अगर रेडियस सेम है, अगर करंट अलग अलग है, तो ऐसा वैल्यू लिखेंगे, दोनों का स्क्वायर कर देंगे और ऐड कर देंगे, तो कितना वैल्यू आएगी मैग्नेटिक फील्ड की यहाँ पे, mu naught I two I by two R का whole square plus mu naught I by two R का होल स्क्वायर का अंडर रूट। अब यहां से जो आइटम आ सकता है बाहर उसको बाहर ले लीजिए, mu naught I by two R बाहर आ गया होल स्क्वायर के साथ, तो इसका बन जाएगा बाहर आके mu naught I by two R और टू का स्क्वायर इस चार प्लस एक पांच का रूट आएगा यहाँ पे root five, तो root five mu naught I by two R answer आ चुका है यहाँ पे। बहुत ही बढ़िया जी, बहुत ही शानदार जी और बहुत ही जोरदार जी। क्या मेरी बात समझ में आ रही है सभी लोगों को? भाई साहब वीडियो पर दमादम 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 लाइक चलने चाहिए। भाई साहब वीडियो पर दमादम लाइक चलने चाहिए जल्दी से, कमॉन फटाफट से कमॉन। क्या मेरी बात यहां तक समझ में, तुमको लग रहा है तुम्हारा magnestism सुधर सकता है? सुबह सुबह सात बजे उठ के अगर आपका magnestism सुधर रहा है ना बच्चों, तो इससे अच्छी बात और क्या होगी। magnestism जैसे चैप्टर सुबह सुबह उठते हैं, आंख खुलते सबसे पहले दर्शन होता है magnestism जैसे चैप्टर के। चलिए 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 चलिए, अच्छा फर्जी दिल भेज रहे हो, ठीक है ठीक है भैया, फर्जी दिल से कमेंट बॉक्स भर दीजिए, फर्जी दिल से कमॉन कमॉन कमॉन, फर्जी दिल, फर्जी दिल जानते हो ना, ये वाला फर्जी दिल है, फुल फर्जी, फर्जी दिल से फटाफट से कमॉन बच्चों कमेंट बॉक्स भर दीजिए फर्जी दिलों से, जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से कमॉन, बहुत सारे फर्जी दिल, बहुत सारे, जल्दी से जल्दी से जल्दी से फटाफट से भैया। Sir I have completed, okay Ritesh, बिल्कुल आपकी ये ख्वाहिश पूरी की जाएगी रितेश जी। हाँ रितेश बिल्कुल समझा रहा हूँ बेटा। देख बेटा यहाँ पे दो वायर्स है एक्चुअली, एक ऐसे है और एक हमारा ऐसे है, ठीक है। तो जो ऐसे है ना उसकी वजह से इधर आएगा और जो ऐसे है उसकी वजह से ऊपर जाएगा, तो दो मैग्नेटिक फील्ड बनेंगी ऐसे, दोनों की वैल्यू होती है mu naught I by two R. एक केस में तो आई की वैल्यू सिंपली आई है और एक केस में आई की वैल्यू टू आई है, है ना। तो दो मैग्नेटिक फील्ड आ गई, एक परपेंडिकुलर, दोनों आपस में एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, दोनों का स्क्वायर करके अंडर रूट करके ऐड करना है, सॉरी दोनों का स्क्वायर करके ऐड करके अंडर रूट करना है, उसी से मेरे को क्या मिलता है, वेक्टर सम मिलता है दोनों का, ठीक है। चलिए चलिए चलिए, यहां तक क्लियर है सभी लोगों को। तो mu naught I by two R का होल स्क्वायर का बाहर ले लूंगा तो mu naught I by two R बचेगा, और बच्चों टू का स्क्वायर होता है चार प्लस एक पांच का रूट हो जाएगा, तो root five mu naught I by two R.
चलिए आगे बढ़े, कम ऑन, यहां से आगे बढ़े बच्चों, है ना। सो ये हो गई हमारी आज की बहुत प्यारी प्यारी सी बातें। वन सेकेंड, बहुत ही प्यारी प्यारी सी बातें। पहले मैं आपको बता दूं कि बच्चों आपका head start your NEET UG preparation ये आने वाला है, ये फ्री है, इसको अभी एनरोल कर लीजिए। इसमें आपके बहुत ही जबरदस्त दो भाई साहब आने वाले हैं। ये दोनों भाई साहब ने पिछले ही साल, मतलब पिछले से पिछले साल ही neet फोड़ा है बहुत अच्छे से, और ये अब आपको गाइड करने के लिए बड़े उत्सुक हैं। तो एक तो 2019 में फोड़ा है 17 रैंक के साथ में, एक ने फोड़ा है 2020 में 17 रैंक के साथ में। तो इनको हम लोग बुला रहे हैं और ये आपको देंगे जवाब आपके सवालों का, आपकी प्रॉब्लम्स का, आपके जीवन में जो भी चल रहा है उन सब चीजों का बच्चों आपको ये जवाब देने वाले हैं, ठीक है। तो आपको जरूर मिलना है इन सब इन लोगों से। उसके अलावा यहाँ पे डॉक्टर आनंद मनी सर है और डॉक्टर एस के सिंह सर है, ये दोनों भी आपको जवाब देने के लिए बड़े उत्सुक हैं। तो आप इनसे आके मिलिए। मेरे ख्याल से आपको, आप लोग, आप में से बहुत ही कम ऐसे लोग होंगे जो इन दोनों टीचर्स को नहीं जानते होंगे, और स्टूडेंट्स को तो आप लोग रैंक के हिसाब से जानते ही हो, ठीक है। तो इन लोगों से आप बच्चों काउंसलिंग सेशंस कर सकते हो फ्री में। टॉप टॉपर्स एंड एजुकेटर्स आपके सामने हैं यहाँ पे, उनसे आप काउंसलिंग सेशन कर लोगे। एनरोल करना है, फ्री एनरोलमेंट है, बस कोड डाल के एनरोल करना पड़ेगा। तो कोड में बता दिया नरूका 10 है, डालिए, मस्त रहिए जीवन में, बिंदास रहिए, आगे बढ़ते रहिए। ओके चंदन भैया, इतना रोने की क्या आवश्यकता है, कल फिर आ जाना, ठीक है। इसमें इतना परेशान काहे हो रहे हो। तो क्लास को पूरा देखने के लिए बच्चों दिल से धन्यवाद। ये मेरा ओरिजिनल दिल है, नॉट मेरा मतलब ओरिजिनल दिल है जिसका भी है, है ना, <laughs> ओरिजिनल दिल है। तो मैं ओरिजिनल दिल लेके आया हूं आपको धन्यवाद करने के लिए, फर्जी दिल नहीं लेके आया हूं। सर आप कहाँ हो? मैं कहाँ हूं? कहाँ से हो? हम्म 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 अच्छा चंदन, बहुत दुख की बात है यार, मेरे भी आंसू आ गए देखकर तो, पर ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। अभी तुम इसके बाद है ना, इसके बाद तुम क्या करना, बैठ के, किस चैनल पर नहीं है बेटा ये, मतलब रिकॉर्डेड वीडियो देखना चंदन तुम, और चैनल पे नहीं है बेटा ये। हाँ अब मेरी बात समझिए, अगर आपको मुझसे ढंग से पढ़ना है, डिटेल में पढ़ना है, स्ट्रक्चर में पढ़ना है, मुझसे क्या अकेडमिक सारे टीचर से पढ़ना है, बहुत बढ़िया से पढ़ना है ना बच्चों, तो आइए और जुड़िए हमसे प्लस में आके। प्लस की फीस है आपकी 38,500, कोड है नरूका 10, जैसे ही डालते हो आपको 10% का और डिस्काउंट मिल जाएगा, फीस रह जाएगी 34,650 मात्र।
दो साल की अगर एक साथ जमा कराने के इच्छुक हो तो पचास हजार चार सौ रह जाएगी आपकी फीस। क्या क्या मिलेगा सर? डाउट्स मिलेंगे, बिल्कुल मिलेंगे बेटा। सर आपसे बात करने का मौका मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। सर आपके अलावा बाकी टीचर से बात कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। उनकी क्लास में जाइए, आप सीधा हैंड रेस कीजिए, आप बात कर सकते हो। सर उसके अलावा पढ़ने का मौका सर स्ट्रक्चर में मिलेगा, बिल्कुल। कोर्सेज स्ट्रक्चर होते हैं, बहुत बढ़िया से सिस्टमेटिक तरीके से पढ़ाया जाता है आपको प्लस के अंदर। कोचिंग में जितनी सुविधा होती है सारी होती है, PDF, test, weekly test series वगैरह सब कुछ आपको मिल जाएगा। चलिए सर ये तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर मैं आगे बात करूं सर कि मुझे वन टू वन मेंटोरशिप चाहिए सर, मुझको ऐसा चीज है मेरी पर्सनल, मतलब मेरे को मेंटोरशिप मिल रहा है, मेरे one to one live doubt solve हो, मेरे को नोट जो है फिजिकल आए, और सबसे बड़ी बात मुझे मेंटोर चाहिए सर, तो उसके लिए आप ये ले सकते हो बारह महीने का सिक्सटी फाइव थाउजेंड का नरूका टेन डालने के बाद ये मात्र अट्ठावन हजार पांच सौ का रह जाएगा। और एक लाख का कोर्स है दो साल का, उसमें भी नरूका टेन डालने के बाद मात्र नब्बे के हो जाएगा। ओके, तो बच्चों it is not a big deal, आप जरूर कर सकते हो, ये कर, करना चाहिए आप लोगों को, है ना। और इवन अगर आप चाहो तो इसके लिए कॉल भी कर सकते हो उस नंबर पे, ताकि आप ईएमआई में कन्वर्ट कर सको, मंथली पेमेंट में कन्वर्ट कर सको। और सबसे बड़ी बात यह है बच्चों, सर नीट कट ऑफ कितना जाएगा? जाएगा यार छह सौ के आसपास तो जाएगा, इसी छह सौ, छह सौ बीस देखते हैं, बाकी है ना अर्ध, बाकी देखते हैं, जब जाएगा तो देखा जाएगा, अभी आने वाला है रिजल्ट वैसे भी। सो, अभी हम बात करें कॉम्बैट आपका हो चुका है बच्चों। ये बाकी ये दो इंपॉर्टेंट बातें हैं कि सीबीएस, अगर आपका कोई भाई बहन, छोटा भाई छोटी बहन, कोई बच्चा आपस में रहने वाला, आसपास रहने वाला, अगर वो नौवीं क्लास में है या दसवीं क्लास में है तो उसको आप चार साल का दिलवा सकते हो बच्चों। एक्चुअली इसमें दो साल के कॉम्बो मिल रहा है, दो दो साल के एक साथ, जिसकी एक्चुअल प्राइस एट्टी वन थाउजेंड है, जो आपको फ्री में मिल जाए, सॉरी जो आपको मिल जाएगा मात्र चौसठ हजार चार सौ तिरासी रुपए में। उसमें नरूका टेन डालते हो तो एक अच्छा लेवल का टेन परसेंट डिस्काउंट और मिल जाएगा। बच्चा चार साल के लिए सिर्फ चौसठ हजार में पढ़ सकता है, इससे बढ़िया क्या होगा। सिमिलरली मान लीजिए बच्चे को नहीं फाउंडेशन प्लस neet ug करना है, तो फिर सेम चार साल की चीज जो कि सेवेंटी फाइव फाइव हंड्रेड की है वो मात्र फिफ्टी सेवन थाउजेंड मिल रही है भी ऑफर प्राइस में। इसमें नरूका टेन डालने पर आपको ये टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाता है। ओके, और एक और बात कि ये सिर्फ पांच सौ सब्सक्राइबर्स के लिए ही वैलिड है, स्टार्टिंग वाले पांच सौ सब्सक्राइबर्स के लिए ही। क्या मेरी बात यहां तक क्लियर है सभी लोगों को? तो थैंक यू सो मच, आते रहिए, जुड़ते रहिए, देखते रहिए वीडियो को और हमसे जुड़े रहिए बच्चों। हमसे जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी थैंक यू सो मच, पूरे दिल से धन्यवाद आप सभी लोगों का। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है, वीडियो को लाइक जरूर मारना है। थैंक.